नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है चेतन वर्गास आप देगरें व्लोग टोनिक्स इस वक्त मैं हूँ संगमनगरी प्रयागराज में और आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ आनंद भवन जिए आँ दोस्तों नेहरू परिवार का जो रेजिडेंस भी रह चु कुछ पढ़ने को मिलेगा इसको जुरू पढ़के जाना तो अभी बाहर से देखने से तो यह बिल्डिंग एक सिंपल गर की तरह लग रही है लेकिन यहां पर गाइज कॉंग्रेस के बड़े-बड़े डिसीजन्स यहां पर लिए गए थे तो चलिए अब आपको अंदर की सेर मैं करवाओंगा और वाईज यहां पर देखो यहां पर लिखा भी हुआ है जब बंडित नहरुजी का देहात हो गया था तो उनकी जो अस्तियां थी वो संगम में बहाने से पहले इसी स्थान पर रखे गई थी जैसे एक घर के पास गार्डन होता है ऐसे यहां पर एक बहुती खूबसूरत बहुती ब्यूटिफुल गार्डन है आनंद भवन को श्वाराज भवन भी बोल जाता है और 1930 में श्री मौतिलाल नहरुजी ने जो की पंडित जोहरलाल नहरुजी के फादर थे तो उन्होंने इनको बनवाया था और यह नहरु परिवार का रेजिदेंस रह चुका है और इसके बाद बात करें तो इसको बाद में गौर्मेट को सौफ दिया गया था ठीक है जब हमारी श्रीमेदी इंद्रा गांधी जी थी उस टाइम प्राइम निश्टे थी तो 1970 में यह इंडियन ग यह बैटने के लिए और आप जो देख सकते हैं जो एक स्टडी रूम में जो होता है ठीक है वह सारी चीज़े हैं और यह सारी चीज़े बड़ी सहेज करकी गई है और यहां पर देख सकते हो मतिला नेरुजी रहे यहां पर इनका यह लेविंग रूम था ठीक है एक्छली यह देख सकते हो वह सारी यहां पर फोटोज यहां पर यह बैट लगा हुआ है यह इस चीज़े को मेंटेन करना देख सकते हो कितना और यहां पर एक चेर भी है ठीक है जब वह काफी मतलब वीक से पढ़ गे था जब उनकी काफी एज हो गई थी मौतिला नेरुजी की और यहां पर लिखा भी होया गाईज आई होब कि आपको कुछ दिख रहा होगा वीडियो में को कि इसकी क्वालिटी काफी लो है ठीक है तो उसके लिए माफी चाहँगा तो यहां पर यह चेर है ठीक है यहां पर देख सकते हो यहां पर इनका स्टडी रूम था यह तो वाइज यह सबी आपने अंदर का विउद देख लिया भी माबार का देख सकते हैं यहां पर जो श्रीमति इंद्रा गांधी जी थी और जो फिरोज गांधी जी तो उनका जो विवाह था वो इस स्थान पर वादा गाईज ठीक है तो यह देख सकते हो आप यह अंदर का यहां पर कुछ न जा रहा है यहां पर यहां पर यह किचन है ठीक है और यहां पर यह कुछ फोटोज यहां पर हिस्टोरिकल की कुछ पुरानी फोटोज लगी हुए है उस टाइम की जब विवाह हो रहा था और यहां पर देख सकते हो शवरूप रानी नेरुजी यहां पर यहां पर टेक टूरिस्ट की तरह यहां पर इंको बना की कि आगर आप पलिटीक्स लवर हो या आप हिस्ट्री लवर हो तो आपके लिए बहुती बेतरीन जगाया गूमने के लिए तो यह देखिए फिरोज गांदी जी और शिर्मिती इंद्रा गांदी जी के विवा के उसर पर लिया गया चितर 26 मार्च 1942 और गाइज इतना सहेज कर रखना बहुत बड़ी बात होती है यार क्योंकि आप सभी को पता ही होगा ये पेपर की फोटोस को और ये सारी सारी फोटो यहां पर तो यहां का स्वराज वावन इसको आनन्द वावन भी बोले जाता है काफी अच्छा भी वह आ रहा है क्योंकि दूप निकली हुई है तो काफी में को अच्छा लग रहा है यहां पर और इसके साथ यहां पर देख सकते हैं अंदर की कुछ गैलरी टाइप है ठीक की उन सारी जीचों को यहां पर दिखाया गया है खीक है तो आप यहां पर भी घुम सकते हुए नहरू सीद बौर में दिखा ऊए सारग चालग was already here and he шир allag analyse story स्टोरी लग में और आप सब अन्ढ़ भावन की बारि में तोड़ा उन आ jewels qui are or worst उतीं तरभागांदी जी के बारे में और ये शुतंतर था कि जो लड़ाई मैंने बात करी थी ये फर्स्ट टाइम जो जंडा था लाल किले पर फहराए गया था शुरू नहरूजी के दौरा जो क्योंकि फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर हमारे नहरूजी थे तो ये उस चीज़ अगटित हो रही थी मैं वहां पर पहुंच गया हूँ ठीक है तो ऐसा लग रहा है हुए टाइम में पीछे चला गया हूँ बहुत सारी चीज़ यहां पर देख सकते हूँ और उसके बाद यह देख सकते हूँ इनकी नहरूजी की और इंद्रा गांदी जी की यहां पर अच्छी जगह लगी है याँ पर यह क्योंकि बुक्स लवर के लिए यहां पर मोत जो हमारे नहरूजी थे पंडित नहरूण के दवारा निकी गई बुक्स जेल में यह उनका जेल का चित्रन हो उन्होंने सारी बूस लेकी थी कि यहां पर देख सकते हो आन्दर की चीजे ह है और गाइस यहां पर यह जवाहर राल नहरू प्लैंटरियम और एक्जिट थिक है प्लैंटरियम आने की तारहमंदन तो आप यहां पर भी विजिट कर सकते हो अगर आप आनम हावन में आते हो तो ठीक है तो यह वीडियो थी आज के I hope you really enjoyed this video आपको वीडियो अच्छी लगिया तो इसको लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को शेर कीजिए and I will meet you